Welcome to all students of degree two, degree one, ना degree two. Vector triple product पिछले क्लास में बताया गया था, वेक्टर डिफ्रेंशिएशन का प्रॉब्लम सॉल्व किया गया था और आज हम ग्रेडियंट के बारे में बताएंगे कि ग्रेडियंट क्या है। तो ग्रेडियंट को इस रूप में हम लिखते हैं ग्रेडियंट, तो इसे हम ग्रेडियंट, ग्रेडियंट इसको नेबला एफ भी बताया जाता है, ग्रेडियंट वेक्टर भी पढ़ाया जाता है, ग्रेडियंट सिंबल भी कहा जाता है। तो ग्रेडियंट इसका नेबला का ये फार्मूला होता है I delta बटे delta x plus J delta y delta y plus K delta y delta z. तो डेल्टा एफ ये ग्रेडियंट हो गया। तो डेल्टा का मान अभी हम जो लिखे थे ये एफ, तो ये डिफ्रेंशिएशन हो गया, डेल्टा एफ साथ में गुना कर दिए, मल्टीप्लाई कर दिए, इसको समेशन में लिख दिए I delta F by delta x. ये ग्रेडियंट का ये फार्मूला हो गया है। Now we start question. F x y z equal to three x square y minus y cube z square, find gradient f at point one minus two minus one. अभी हम पढ़ाए हैं ग्रेडियंट एफ, तो gradient F equal to हो गया I delta f by delta x plus J delta f by delta y plus K delta f by delta z. Delta f हो गया। तो एफ का मान हम यहाँ पर से पुट करेंगे three x square y minus y cube z square. तो ये, ये मल्टीप्लाई होगा, ये दोनों, ये three x square y minus y cube z square इसमें भी होगा, इसमें भी होगा, इसमें भी होगा। ये मल्टीप्लाई किए हैं, ये मल्टीप्लाई किए, ये मल्टीप्लाई किए। अब हम delta three x square y minus y cube z square, तो ये डिफ्रेंशिएट करेंगे एक्स के रिस्पेक्ट में, तो एक्स के रिस्पेक्ट में क्या हो जाएगा टू एक्स, और ये कौन, ये डिफ्रेंशिएट एक्स के रिस्पेक्ट नहीं होगा तो ये जीरो हो जाएगा, यानी two x minus zero, two x minus zero, और तुम्हारा तो थ्री एक्स स्क्वायर है, ये गलत लिखा गया, three x square y minus y, तो तीन दूनी तीन दूनी छः एक्स हो गया इसके साथ, डेल्टा एक्स के साथ, और डेल्टा वाई के साथ Three x square y minus y cube z square, y के रिस्पेक्ट वाई के रिस्पेक्ट हो गया three x square minus y cube का हो जाएगा three y square z square. तो ये तुम्हारा हो गया, ये डेल्टा वाई डेल्टा वाई का मान हो गया three x square three y z square. और के के रिस्पेक्ट में delta y delta x three x square minus y cube z square, तो ये जेड जेड तो जेड के रिस्पेक्ट में हो जाएगा y cube into two z, y cube into two z यानी टू बाई क्यू। तो ये वैल्यू जो हम निकाले हैं वहाँ पुट कर दिए, ये वैल्यू निकल गया। तो अब ये तुम्हारा ये इसका ये डिफ्रेंशिएट हो गया, हमने कर दिया। अब पॉइंट हमारा कह रहा है x का मान वन है, y का मान माइनस टू है, z का मान ए पॉइंट है हमारा one minus two minus one. तो ये हो गया एक्स, ये वाई हो गया, ये जेड। जहाँ जहाँ एक्स है उसका मान पुट करेंगे वन, वाई का मान माइनस टू, जेड का मान माइनस वन। तो हमारा रिजल्ट आया six x y minus three x square, ये ये हो गया। अब x का मान वन करेंगे, y का मान माइनस टू, एक्स का मान माइनस वन स्क्वायर, वाई का मान माइनस टू, जेड का मान माइनस वन, वाई क्यू का मान माइनस टू का होल क्यू माइनस वन, तो माइनस छः दूनी बारह आई, ये हो जाएगा तीन, दो दूनी चार या बारह, बारह में से नौ गया माइनस बारह में से तीन गया माइनस नौ, ये दो दूनी चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह क्यू माइनस ए रिजल्ट हो गया। ये एक हिसाब हो गया तुम्हारा ग्रेडियंट पर। अब हम डाइवर्जेंस के बारे में पढ़ेंगे। तो डाइवर्जेंस क्या है? तो डाइवर्जेंस जो है हमारा, ये डेल्टा एफ लिखे उसमें डॉट होता है, ये ने, ये एफ, ये डाइवर्जेंस हो गया। तो डॉट, डॉट प्रोडक्ट हम पढ़ चुके हैं वेक्टर में, डॉट और क्रॉस, ये डॉट प्रोडक्ट हो गया और ये क्रॉस प्रोडक्ट हो गया। तो ये उसी तरह का एक डिफिनेशन है जो हम पहले ग्रेडियंट में बताए थे, delta y delta z delta f, ये हो गया समेशन लिख दिए जो पहले हम बता चुके हैं। अब एक थोड़ा सा हम मान के चलते हैं, एफ स्मॉल एफ बराबर capital F one I F two J F three, तो ये एफ का मान हम यहाँ पर पुट कर देंगे। डेल्टा एफ, एफ का मान F one I F two J F three के। अब डेल्टा के साथ ये तीनों गुना होगा, डेल्टा के साथ ये तीनों गुना होगा, इसके साथ तीनों गुना होगा। अब आई है तो I dot I, I dot I का मान कितना होता है वन, जे डॉट जे का मान वन, के डॉट के का मान वन। अगर डिसिमिलर रहेगा, सिमिलर नहीं रहेगा तो उसका मान जीरो हो जाता है। I dot J का मान जीरो है इसलिए हम नहीं लेते हैं। I dot I delta F one by delta J dot Z, I dot I का मान वन तो delta F one by delta X हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है आर आर वेक्टर बराबर X I plus Y J plus Z K find gradient delta nabla one by R. तो ये नेबला मान हो गया I delta Y delta I D delta ये डेल्टा एफ के जगह पर वन बटे आर, ये डेल्टा वन बटे आर ये सब में हो जाएगा। जैसे देखो एक second, I delta Y delta X plus J delta Y delta Y K delta Y delta Z, one बटे आर से अगर हम गुना करेंगे तो ये वन बटे आर यहाँ पर हो जाएगा, वन बटे आर यहाँ हो जाएगा, वन बटे आर हो जाएगा। वन बटे आर का डिफ्रेंसिएशन, वन बटे आर का differentiation delta one by R delta X, तो delta Y delta X R ऊपर जाएगा तो माइनस वन हो जाएगा, इसका डिफ्रेंशिएट हम करेंगे minus one R minus one minus one minus one R minus two minus one बटे आर स्क्वायर, जिसको हम यहाँ पर बता चुके हैं यहाँ पर कि ये चीज़ हम यहाँ पर रफ किए हैं, यहाँ पर बता चुके हैं कि वन बटे R delta R by delta X, delta R by delta X, delta R by delta X, delta R by delta. तो डेल्टा वन बटे आर का डिफ्रेंसिएशन हो गया माइनस वन बटे R delta R by delta X हो गया, सब में लिख दिए। अब delta R by delta X का मान हम कहाँ से निकालेंगे, how can we find out R, you have to give the R vector equal to X I plus Y J plus Z K, तो आर आर स्क्वायर हो जाएगा, माइनस टू ले लेंगे, X square plus Y square plus Z square, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आर स्क्वायर का डिफ्रेंशिएट हो जाएगा R square equal to X square plus Y square plus Z square, R square का हो जाएगा two R Y delta X के रिस्पेक्ट में, एक्स के रिस्पेक्ट में बाकी जीरो हो जाएगा, टू एक्स टू टू कट गया, delta R by delta X बराबर एक्स। इसी तरह से हम वाई के रिस्पेक्ट में करेंगे तो डेल्टा आर यहाँ लिख बता दिए delta R by delta Y, Y बटे आर डेल्टा आर डेल्टा। अब ये मान हम X Y R delta R by delta X के मान बैठा देंगे, एक्स बटे R delta R by Y बटे आर जेड आर। अब वन बटे आर स्क्वायर कॉमन ले लेंगे ये, और ये हो गया आर आर वन बटे आर कॉमन ले लेंगे, ये आर आर का मान हम यहाँ पुट कर दिए, हिसाब हो गया। तो हमने तुमको ग्रेडियंट का डिफाइन किए और उसका प्रॉब्लम बताएं, डाइवर्जेंस का डिफाइन किए हैं, डाइवर्जेंस का हिसाब हम बता दिए हैं।